हेलो एंड welcome दोस्तों, स्वागत है आपका AKR Guruji Channel पर। दोस्तों, पिछली Video में मैंने आपको ms word में insert tab में table option को डिटेल में बताया था। अगर आपने वो Video नहीं देखी है तो please एक बार वो Video ज़रूर देखें। दोस्तों, आज की इस Video में मैं आपको table shortcut में क्रिएट कैसे करते हैं वो बताने वाला हूँ। तो दोस्तों बने रहे Video में लास्ट तक, Video बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो Video स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों चलते हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन पर। दोस्तों यहाँ हमने अपना ms word open कर लिया है। अब यहाँ पर हमें table क्रिएट करनी है। तो table क्रिएट करने के लिए हम सिंपल कीबोर्ड से प्लस साइन को एक बार प्रेस करेंगे, उसके बाद माइनस प्रेस करेंगे हम इस तरह से, जितनी बड़ी हमें अपनी सेल क्रिएट करनी है। तो यहाँ तक हमने माइनस प्रेस किया, उसके बाद फिर से प्लस करेंगे और उसके बाद फिर से माइनस। इस तरह से हम प्लस माइनस के कॉम्बिनेशन बनाएंगे जितनी भी बड़ी हमें अपनी सेल रखनी है table के अंदर। तो इस तरह से हम क्रिएट करेंगे। और ये क्रिएट करने के बाद में जैसे ही हम कीबोर्ड से एंटर करते हैं तो हमारे पास एक पूरी की पूरी रो तैयार हो जाती है table की। अब इसके बाद हमें इस रो के साथ में और भी रोज ऐड करनी है, तो हम सिंपल कीबोर्ड से टैब बटन को प्रेस करेंगे इस तरह से, तो हमारे पास और भी रोज ऐड होती चली जाएंगी। अब इस तरह से हम अपनी table को पूरी को क्रिएट कर सकते हैं। अब नेक्स्ट आगे के ऑप्शन चलाने के लिए हम अपनी table में कुछ डाटा क्रिएट कर लेते हैं। अब देखिए हमारे पास एक पूरी पूरी table तैयार है जिसमें कि हमारा डाटा भी लिखा हुआ है। अब सपोज करो हमें कभी ज़रूरत पड़ जाती है कि हमें अपनी इन दो रोज़ के डाटा को नीचे कॉपी करके लेके आना है, यानी कि हमें नेक्स्ट आगे रो में इन दो रोज़ का डाटा लेकर आना है। तो सिंपल हम यहाँ से दोनों रो के डाटा को सिलेक्शन करने के बाद में कीबोर्ड से कंट्रोल बटन को प्रेस करेंगे और माउस के लेफ्ट क्लिक को प्रेस रखते हुए इस तरह से डाटा को नीचे खींच लेंगे। तो हमारे पास देखिए उस डाटा का डुप्लीकेट यहाँ पर नीचे बनकर आ गया। एक बार हम इसको वापस कर देते हैं कंट्रोल जेड करके। अब सपोज करो हमें इसका डुप्लीकेट नीचे नहीं लेके आना था, इस पूरे डाटा को ही मूव करके हमें यहाँ पर नीचे लेके आना है। तब हमें कीबोर्ड से शिफ्ट बटन को प्रेस करना होगा और उसके बाद हम माउस के लेफ्ट क्लिक को प्रेस रखेंगे और इस तरह से खींच के लाके यहाँ पर छोड़ देंगे। तो इस तरह से वहाँ से डाटा मूव होकर नीचे आएगा। एक बार हम फिर से कंट्रोल जेड कर देते हैं डाटा को। अब सपोज करो हमें यहाँ पर इस वाली रो के नीचे एक पूरी की पूरी रो ऐड करनी है, ब्लैंक रो हमें चाहिए यहाँ पर। तो हम अपने कर्सर को table के बाहर रखेंगे इस तरह से यहाँ पर, और यहाँ से नीचे मुझे रो एक ऐड करनी है। तो सिंपल हमें कीबोर्ड से एंटर प्रेस करना है। इस तरह से हमारे पास एक ब्लैंक रो ऐड हो जाएगी हमारी table के साथ में। तो इस तरह से हमें जितनी भी रो ऐड करनी हो सिंपल हम यहाँ से एंटर करेंगे तो हमारे पास रो ऐड होती चली जाएंगी। फिलहाल हम इसको वापस कर देते हैं। आगे सपोज करो हमें कभी अपनी इस table में से कुछ डाटा लेकर एक नई table क्रिएट करनी है। तो मान लो हमारे पास ये तीन रो का जो डाटा है, इन डाटाज के साथ में एक नई table क्रिएट करनी है। तो सिंपल हमने अपना डाटा को सिलेक्शन किया है और कीबोर्ड से हम प्रेस करेंगे कंट्रोल शिफ्ट एंड यहाँ से हम माउस के लेफ्ट क्लिक से डाटा को इस तरह से खींच लेंगे तो हमारे पास पूरी पूरी एक table क्रिएट हो जाएगी हमारे सिलेक्टेड डाटा की। अब सपोज करो हमें अपनी इस table को कहीं बीच में से स्प्लिट करना है, स्प्लिट मतलब तोड़ना है, यानी कि हम इस table को दो हिस्सों में करना चाहते हैं। यहाँ पे जहाँ पे हमारा कर्सर है वहाँ से ऊपर की table ऊपर अलग हो जाए और नीचे का जो डाटा है वो नीचे एक दूसरी table में क्रिएट हो जाए। तो सिंपल हमें अपने कीबोर्ड से प्रेस करना है कंट्रोल एंड शिफ्ट एंड उसके बाद एक बार प्रेस करना है एंटर। तो जैसे ही हम कंट्रोल शिफ्ट के साथ में एंटर प्रेस करते हैं तो हमारी जो table है वहाँ से स्प्लिट हो जाएगी, टूट जाएगी, दो हिस्सों में बढ़ जाएगी। तो इस तरह से हम अपनी table को स्प्लिट कर सकते हैं। अब सपोज करो कभी हमें वापस इसको table को जोड़ना है तो जो भी यहाँ पर ब्लैंक जो खाली स्पेस यहाँ पर हमें दिखाई दे रहा है, इस स्पेस को हम सिंपल डिलीट करेंगे। यहाँ पर कर्सर को क्लिक करेंगे और उसके बाद कीबोर्ड से जैसे ही हम डिलीट बटन प्रेस करेंगे इस तरह से, तो हमारी table जो है वो वापस से जुड़ जाएगी। तो दोस्तों इस तरह से हम अपने shortcut में अपनी table के साथ में काम कर सकते हैं। दोस्तों Video अगर पसंद आई तो Video को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को Subscribe करें ऐसी ही Video देखते रहने के लिए। Thank you, thank you very much.